क्योंशन एथा रजटों को पैरलर बान सकते हैं, नहीं कि ये पैरलर में है नहीं कि यह पीपॉइंट के साथ यह एक डायर्फ के इस तो इस वज़ा प्स में क्या हैं पैरलर नहीं है यह करने हैं कि इसमें थो हम नान सकते हैं निकले हो मैंटनेंट तो यह निकली हो कोई में नीकरता तो यह हमारे पास तो एंटोनों कहसी Fr पास 2C इन दोनों का सी एफेक्टिव क्या जएगा यह दोनों मार पास पारलेल में आगे तो इन दोनों का सी एफेक्टिव निकालना होता है तो सीरीज में हमारे पास C effective होता है C effective निकाले के पांद में C effective 1 by C1 plus 1 by C2 और parallel में हमारे लिए होता है C effective होता है C1 plus C2 यह resistance का उल्टा होता है तो यह तो अब हमारे पास क्या होगे सीरीज में 1 by C1 plus 1 by C2 करेंगे तो हमारे पास क्या आजएगा 1 by C effective equal to 1 by C1 plus 1 by C2 हम करेंगे तो अज़े क्या 1 by 2 plus 1 by 2 यानि कि क्या है 2 by 2 हमारे पास क्या है 1 micro farad तो इन दोनों का C effective क्या हाज़ेगा हमारे पास हम इनको अठाके क्या लेगा सकते है 1 micro farad लेगा सकते यानि कि C हमारे पास आज़ेगा यहां पर अब यह दोनों आपस में क्या होगे parallel में तो यह दोनों आपस में क्या होगे parallel में होगे तो अब हमारे पास यह CC है न तो 2C 2C अब यह दोनों हमारे पास क्या होगे यह दोनों हमारे पास parallel में होगे तो हमारे पास C effective क्या है 7 plus 32 यानि कि 2C अब इन दोनों को अटाके हम क्या लगा सकते हैं तूसी इन दोनों को अटाके हम तूसी लगा सकते हैं अब यह दोनों हमारे पास सीरिज में आगे अब इन दोनों का सी एफेक्टिव क्या आजेगा हमने भी निकाला था सी आजेगा तो इन दोनों को अटाके हम क्या लगा सकत सी प्लेस टू सी यानिकी थ्री सिल तो आंसर क्या है हमारे पास थ्री सिल देस इस दो आंसर